आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि गुप नवरात्री वाले दिन अगर आप लोग अपने घर के दर्वाजे पर यहाँ एक चीज बान लेंगे तो आपकी सारी दिक्कते दूर होईंगी वह एक चीज आप लोग बहुत असानी से अपने घर में बान सकते हैं और उससे आपके घर में सकरात्म कूरजा आईगी आप अगर अपने घर में आम के पत्ते का तोरण बानते हैं तो उससे सारी दिक्कतें कला कलेश का निवारण होता है घर के मुख्य दौरण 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 पर लगाने से सभी मांगलिक कारे निर्विग्न पूरे होते हैं बुरी शक्तियों का नाश होता है एवं सकरात्म कूरजा आपके शुप कारे में बादा नहीं डाल पाती साथी साथ इसलिए दरवाजे पर आम के पत्ते को लटकाना हमारे शास्त्रों के अनुसार बहुती जादा शुब माना गिया है धार्मिक माननेताओं के मताबिक आम हनुमान जी का भी प्रियेफल है इसलिए जहां भी आम और आम का पत्ता होता है वहाँ हनुमान जी की विशेश क्रिपा बनी रहती है साथ ही साथ अगर आप लोग अपने घर के दरवाजी पर मुख्य दौार पर उसके साथ गेंदे का फूल भी लगाते हैं तो वहाँ भी आपकी सारी दिक्कते और परिषानिया दूर करेगा तुप्त नवरात्री उस दिन घर में आम के पत्ते का तूरन लगाएं ऐसा करने से आपकी सारी दिक्कते दूर होईगी और घर में सकरात्मा कूर्ज़व बनी रहेगी गर्द में जो भी कला कले शोईंगे बाता होईगी उन सबका निवारण अवश्य ही होगा अभी के लिए बस इतना ही